Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ टमाटर की ये सुपर टेस्टी चटनी। यह मिनटों में बनकर रेडी हो जाती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आइए बिना कोई देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। टमाटर की चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 500 ग्राम टमाटर, जिसको कि मैंने medium size में कट कर लिया है। आप जहाँ तक हो सके लाल कलर के टमाटर ही लें, इससे कि आपकी चटनी बहुत ही टेस्टी बनेगी। उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिया है एक medium size की प्याज, एक चम्मच लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच Methi dana, एक तिहाई चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच राई, दो से तीन बारीक कटी हुई hari mirch. मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। यह लगभग छोटी छः से सात चम्मच है। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे, इसमें ऐसा जब तक अच्छे से हीट ना आने लगे तब तक। ये देखिए हमारा तेल बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे दो पिंच Hing. उसके बाद हम इसमें डालेंगे hari mirch, राई, जीरा और साथ ही इसमें हम डाल देंगे ये Methi dana. अब हम इन सबको अच्छे से चटकने देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। लगभग एक से दो मिनट बाद हम इसके अंदर डालेंगे ये बारीक कटे हुए प्याज। अब हम प्याज को अच्छा सा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। ये देखिए हमारा प्याज अच्छा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। लगभग दो से तीन मिनट लगे इसमें। अब हम इसके अंदर डाल देंगे ये लहसुन, एक चम्मच लहसुन का पेस्ट। हमें लहसुन डालने के बाद इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, मुश्किल से एक मिनट हमें पकाना है लहसुन डालने के बाद। और जल्दी से हमें इसमें डाल देना है ये कटे हुए टमाटर। टमाटर डालने के बाद सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे ये एक टेबलस्पून नमक। एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये एक टेबलस्पून lal mirch powder, one third spoon haldi powder, वन टेबल स्पून हरा धनिया पाउडर, वन थर्ड स्पून गरम मसाला पाउडर। अब हम इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसका ढक्कन लगाकर लगभग पाँच से सात मिनट तक पकाएँगे, जब तक कि हमारे टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। ये देखिए, पाँच से सात मिनट हो चुके हैं हमारी chutney को पकते हुए। अब हम इसे एक बार अच्छे से हिला लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे वन थर्ड स्पून आपका कोई भी फेवरेट मसाला पाउडर। मैंने यहाँ पर एवरेस्ट का चना मसाला पाउडर लिया है। आपको जो भी मसाला पसंद हो, रेडीमेड एवरेस्ट या एमडीएच का आप इसमें डाल सकते हैं। इसमें सारे टेस्ट बहुत ही अच्छे लगते हैं। मुझे यहाँ पर एवरेस्ट का चना मसाला पाउडर बहुत ही पसंद है, इसलिए मैं इस chutney में वही यूज़ करती हूँ। अब इसका ढक्कन लगाकर हम लगभग तीन से चार मिनट तक और पकाएँगे। मसाला डालने के बाद ये देखिए, हमारी chutney को बनते हुए दस मिनट हो चुके हैं। हमारा ऑयल पूरा सरफेस पर आ चुका है। दस से बारह मिनट ही लगते हैं इस chutney को बनने में। ये देखिए, हमारी chutney बनकर बिल्कुल कंप्लीट है। अब हम सबसे लास्ट में इसके अंदर ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम गैस का फ्लेम भी ऑफ कर देंगे। अब हम इसे जल्दी से सर्व कर लेंगे और गर्मा गर्म पराठे के साथ सर्व करेंगे। ये chutney बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। प्लीज़ आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको मेरी रेसिपी की कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको मेरी अदर रेसिपीज़ की लिंक मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। उसके अलावा आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर चेक कर सकते हैं मेरी इसी तरह की अदर रेसिपीज़। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.